Good morning friends. Well UPSC का जो प्रीलिम्स का एग्जाम हो चुका है और आप सभी लोग अब मेंस की प्रिपरेशन कर रहे होंगे। वेल, दो दिन पहले यूपीएससी ने जो है एक गाइडलाइन जारी करी है मेंस के एग्जाम के लिए कि आपको मेंस में किस तरह से जो है अपनी आंसर राइटिंग करनी है, तो उसके लिए गाइडलाइन जारी करी है। और अगर आप उस गाइडलाइन को फॉलो नहीं करते हो तो उसके बाद में आपको फाइव टू टेन मार्क्स की जो है एक पेनल्टी आपको लगाई जा सकती है। तो इस सेशन में हम यही बात करेंगे कि वो आपको जो है मेंस देने से पहले जो है आपको क्या ध्यान में रखना है, यूपीएससी ने किस तरह की मॉडल आंसर जो आंसर शीट होती है यूपीएससी की, इसके बाद में यूपीएससी ने गाइडलाइन कौन कौन सी दी है और आपको क्या नहीं करना है जिनके कारण आपको पेनल्टी लग सकती है, कौन कौन सी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है, उन्हीं चीज़ों की हम बात करने वाले हैं यहाँ पे। वेल, जिन लोगों ने एक दो बार पहले मेंस दिया उन लोगों को तो सभी चीज़ें यहाँ पे पता होंगी, लेकिन वो लोग जिन्होंने क्या है जो फ्रेशर हैं और इस बार वो मेंस देने जा रहे हैं, फिर अगली बार 2020 में जो मेंस देने जा रहे हैं, उन लोगों के लिए यहाँ पे ये देखने के लिए ज़रूरी होगा कि किस तरह से उनको आंसर राइटिंग करनी है और किस तरह से जो है उनको ध्यान रखना है। देखो यहाँ पे एक मार्कशीट है जिसमें यहाँ पे ये लगा रखा है इन्होंने पेनल्टी, पेनल्टी मार्क्स लगा रखे हैं फाइव। तो इस तरह से जो है फाइव मार्क्स इन्होंने पेनल्टी लगा रखे क्योंकि इन्होंने कुछ रूल्स जो है फॉलो नहीं करे होंगे जिनके कारण फाइव मार्क्स की पेनल्टी यहाँ पे है। अब यूपीएससी में वन मार्क्स भी जो है बहुत इंपॉर्टेंस रखता है, फाइव मार्क्स तो यहाँ पे बहुत बड़ी बात हो जाती है। आपने देखा होगा कि जो फर्स्ट रैंकर सेकंड रैंकर होते हैं उनके बीच में मुश्किल से वन टू थ्री मार्क्स का जो है डिफरेंस रहता है। ओके, तो हम यहाँ पे वही बात करने वाले हैं कि आपको कौन कौन सी चीज़ें यहाँ पे जो है फॉलो करनी है जिनके वजह से आपके जो है मार्क्स नहीं कटो। पहले जब आप यूपीएससी का जो मेंस का आंसर शीट जब ओपन करते हो तो आपके पास में कुछ इस तरह का ओपन होता है। ये यूपीएससी का ऑफिशियल है जो यूपीएससी के ऑफिशियल साइट पे आपको मिल जाएगा। ओके, तो सबसे पहले देखो इन्होंने क्या लिखा है, irrelevant matters written in the question cum answer sheet. वो कौन कौन से इररिलेवेंट इररिलेवेंट चीज़ें हैं जो आपको यहाँ पे मेंशन करिए कि नहीं लिखनी है। वेल, सबसे पहले देखो यहाँ पे ऊपर लिखा है सात सौ छियासी, तो इस तरह से आपको कोई भी डिजिट या फिर कोई भी आपको मार्क यहाँ पे नहीं करना है। तो ये यहाँ पे अगर आप करते हो तो इसी की पेनल्टी कितनी हो जाएगी, आपको फाइव मार्क्स जो है इसकी पेनल्टी आपको देनी पड़ सकती है। तो यहाँ पे किसी भी तरह का इसको देखो क्रॉस लगा रखा है और इस तरह का आपको कुछ भी नहीं करना है। ओके, यहाँ पे लिखा है परीक्षा का नाम, जो आपको एग्जाम का नेम लिखना है सिविल सर्विस मेंस, और जिस ईयर में आप एग्जाम देते हो उस ईयर का आपको नाम लिखना है। आप 2018 में देते हो तो 18 लिखना है, 19 में लिखते हो तो 19 में लिखना है। ओके, इसके बाद में आपको अपना मीडियम मेंशन करना है। यहाँ पे अगर आपका मीडियम इंग्लिश है तो इंग्लिश लिखोगे, हिंदी है तो हिंदी लिखोगे, कुछ और अदर लैंग्वेज है तो आप वो अपना यहाँ पे मीडियम मेंशन करोगे। इसके बाद में आगे देखते हैं कि कौन कौन से इंस्ट्रक्शन और हैं जिनकी वजह से जो है आपको यहाँ पे, अब देखो यहाँ पे सात सौ छियासी पिछली बार लिखा हुआ था, सात सौ छियासी नहीं लिख के और किसी ने यहाँ पे जो है क्रॉस का चिन्ह बना दिया। तो इस तरह का आप क्रॉस का चिन्ह भी नहीं बनाओगे, अगर वो बनाते हो तो भी जो है पेनल्टी कितनी होगी, आपको फाइव मार्क्स होगी। तो ये भी बिल्कुल जो है गलत है, इररिलेवेंट है, इसको भी आपको यहाँ पे ऐसा कोई आपको जो है क्रॉस का चिन्ह या फिर कुछ नहीं बनाना। अब किसी कैंडिडेट ने यहाँ पे देखो हरे कृष्णा हरे राम लिख रखा है, ये भी गलत है। ओके, इस तरह से आपको यहाँ पे कुछ नहीं लिखना। अगर आपको कुछ आप न मार्क करोगे न कुछ और लिखोगे।
यहाँ पे ओम का सिंबल बना रखा है तो ये भी गलत है आपको, और यहाँ पे इस तरह के भी आपको कुछ नहीं करना है, ओके। आप जिस भी धर्म में, रिलीजन में बिलीव करते हो तो उसका मतलब ये नहीं है कि आप आंसर शीट पे भी जो है यहाँ पे आप ये लिखोगे। देखो इन सारी चीज़ों का एक ही अर्थ है कि यूपीएससी नहीं चाहता कि जो एग्जामिनर आपकी जो है आंसर शीट चेक कर रहा है, ओके, उसको किसी भी तरह से किसी भी कैंडिडेट के बारे में आइडिया हो कि वो कौन है, कहाँ का है, क्या है, तो ये सब कुछ वो नहीं बताना चाहता। इसलिए यहाँ पे ये एक तरह से सिंबल जाता है कि हाँ मेरी आंसर शीट जो होगी वो उस पर इस तरह का क्रॉस बना होगा, या मेरी आंसर शीट पे ओम बना हुआ होगा, या फिर मैं सात सौ छियासी लिखूंगा। तो इस तरह से जो है इंडिकेशन, ये क्या होते हैं, इंडिकेशन हो सकते हैं। इसलिए यहाँ पे स्पेशली मना किया गया कि इस तरह का कोई इंडिकेशन जो है आप अपनी आंसर शीट पे नहीं छोड़ेंगे। इसके बाद में आगे देखते हैं कि ये देखो एग्जाम्पल नंबर फाइव है कि आप इस तरह का जो है आप ओम वगैरह यहाँ पे कुछ नहीं बनाएंगे, अगर ये बनाते हो तो इसके बाद में गलत है। इसके बाद में एग्जाम नंबर सिक्स में क्या दे रखा है, एग्जाम्पल सिक्स की ओम नमः शिवाय किसी कैंडिडेट ने यहाँ पे लिख रखा है, तो that is wrong कि ये भी गलत है, आप इस तरह का कोई भी जो है आप सिंबल यहाँ पे नहीं बनाओगे। इसके बाद में चलते हैं आगे। अब देखो यहाँ पे जो है आपका क्वेश्चन लिखा होता है कि जैसे यहाँ पे क्वेश्चन फर्स्ट है और ये आपका यहाँ पे जो है क्वेश्चन लिखा हुआ है। इस क्वेश्चन के नीचे आपको क्या करना होता है, आंसर लिखना होता है अपना। अब होता क्या है कि आपको पर्टिकुलर जो ऐसे क्वेश्चन है, ओके, कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जिनको आपको 150 वर्ड्स में आंसर देना है और कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जिनको आपको 250 वर्ड्स में आंसर देना है। तो कई कैंडिडेट्स क्या करते हैं कि वर्ड लिमिट यहाँ पे काउंट कर देते हैं कि बाद में उनको पता नहीं चलेगा, तो वो क्या करते हैं कि ऐसे लिख देते हैं कि भाई यहाँ तक 10 वर्ड हो जाएंगे, यहाँ तक 10 हो जाएंगे, यहाँ तक 45 हो जाएंगे, यहाँ तक 60 हो जाएंगे, यहाँ तक 85 हो जाएंगे। इस तरह से वो क्या करता है, जब लिखने में बिजी हो जाता है तो वो यहाँ पे आते आते उसको ये पता चल जाता है कि हाँ मेरे 85 हो जाएंगे। लेकिन ये जो लिखा है ना इस तरह से बिल्कुल गलत है, क्योंकि ये भी क्या हो सकता है, ये एक इंडिकेशन हो सकता है एग्जामिनर के लिए। तो इसको भी इन्होंने स्पेशली यहाँ पे देखो क्रॉस कर रखा है, रॉन्ग कर रखा है। तो इस तरह के आपको कोई वर्ड लिमिट नहीं बनानी है, आपको सिर्फ इमेजिनरी लाइन आप बना सकते हो, बाकी इस तरह का आप जो है कुछ भी ड्रॉ नहीं करोगे, ओके। तो ये आपको ड्रॉ नहीं करना है इस तरह से कि हाँ मेरे ये शब्द यहाँ पे इतने हो रहे हैं, इतने हो रहे हैं, ये सब कुछ करके आपको यहाँ पे कुछ ड्रॉ नहीं करना है। आगे देखते हैं कि कौन कौन सी चीज़ों को फिर इन्होंने गलत माना है। और या इसके बाद में देखो कुछ कैंडिडेट क्या करते हैं कि यहाँ पे टाइम मेंशन कर रखा है कि 10 बजे मैं स्टार्ट करता हूँ यहाँ पे, तो मुझे को 10:25 तक मेरे को यहाँ तक आंसर अपना है जो वो राइट कर लेना है। तो ये भी क्या है, ये भी बिल्कुल गलत है कि आपको जो पेज दिया गया है, ओके, यहाँ पे इस तरफ आपको कुछ नहीं लिखना, इस तरफ आपको कुछ नहीं लिखना। इन दो लाइनों के बीच में जो आपको फ्रेमवर्क है इसके बीच में आपको क्या करना है, अपना आंसर लिखना है। आंसर लिखने वाले स्पेस के अलावा किसी और स्पेस के और स्पेस में आपको कुछ भी यहाँ पे मेंशन नहीं करना है। सिर्फ यहाँ पे टाइम मेंशन किया है इन्होंने, लेकिन ये टाइम मेंशन भी आपके क्या कर सकता है, पांच नंबर आपके जो है कम करवा सकता है। Matters irrelevant to answer should not be written, जो इररिलेवेंट मैटर्स हैं आंसर के अलावा, ठीक है, उसको आपको यहाँ पे बिल्कुल भी मेंशन नहीं करना है, कुछ भी आपको यहाँ पे नहीं लिखना है। तो इस तरह से अगर आप करते हो तो वो भी गलत है। आगे देखते हैं इसके आगे कि इसके आगे कौन कौन से और एग्जाम्पल हैं जो यहाँ पे जो है गलत हो सकते हैं। देखो अभी जो है इस तरफ लिखा था इन्होंने, अब इस बार क्या हुआ कि इस तरफ लिख दिया, तो अगर इस तरफ लिखते हो तो भी वो क्या है, गलत है। Matters irrelevant to answer should Not be written, आपको कुछ भी नहीं लिखना है। ओके, अगर ये भी आप इस तरफ लिखते हो तो भी इसके मार्क्स जो आपके जो है काटे जा सकते हैं। इसके बाद में आगे देखते हैं, आगे यहाँ पे क्या है, उम्मीदवार, आगे यहाँ पे आपको परीक्षा का नाम, नेम ऑफ एग्जामिनेशन मेंशन करना था। कैंडिडेट ने क्या किया, अपना नाम मेंशन कर दिया यहाँ पे, ये भी गलत है। अगर आपने अपना नाम यहाँ पे लिख देते हो, गलती से भी लिख देते हो तो भी समझ के चले कि आपके फाइव मार्क्स तो यहाँ से गए। ओके, कि स्टार्ट करने से पहले आपके फाइव मार्क्स यहाँ पे चले जाएंगे। तो आपको यहाँ पे नेम ऑफ एग्जामिनेशन लिखना है, गलती से भी आपको यहाँ पे अपना नाम मेंशन नहीं करना है। इसके बाद में देखते हैं नेम ऑफ एग्जामिनेशन था यहाँ पे, और कैंडिडेट ने क्या किया कि अपना रोल नंबर यहाँ पे मेंशन कर दिया। रोल नंबर भी आपको यहाँ पे मेंशन नहीं करना है, यहाँ पे सिर्फ नेम ऑफ एग्जामिनेशन है तो आपको नेम ऑफ एग्जामिनेशन लिखना ही है। देखो अब हमें कई लोगों को ऐसा लग रहा होगा कि ये ऐसा थोड़ी होता है कि जब नेम ऑफ एग्जामिनेशन लिखा हुआ है तो हम तो नेम ऑफ एग्जामिनेशन ही लिखेंगे ना, रोल नंबर या नाम थोड़ी लिखा जा सकता है। बट हाँ कि उस टाइम थोड़े से प्रेशर में ऐसी गलतियाँ हो जाती हैं। ओके, तो ऐसी गलतियाँ स्वाभाविक है कि ऐसी बहुत सारी गलतियाँ आप लोगों ने पहले की होंगी, आगे की होंगी। जब आप ओ एम आर सीट में जब आप भरते हो, ठीक है, और आपको ए बी सी डी भरना है, आपका आंसर तो था ए, लेकिन गलती से आप क्या करते हो, बी वाले जो है बी वाले को डार्क कर देते हो, तो ऐसी मिस्टेक्स काफ़ी होती हैं। तो आप इन चीज़ों का स्पेशली ध्यान रखें। आगे देखते हैं कि आगे क्या है। आगे देखो यहाँ पे नेम ऑफ एग्जामिनेशन में तो इन्होंने सही भरा है, ओके। इसके बाद में मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन में इन्होंने क्या हुआ, रोल नंबर फिलअप कर दिया अपने, और रोल नंबर को फिर क्या कर दिया उन्होंने, काट दिया, ऐसे करके दो लाइन लगा दी, लेकिन roll number still visible, roll number यहाँ पे विजिबल नहीं होना चाहिए। तो इसके लिए क्या करना होगा, आपको एग्जामिनर से, जो वहाँ पे एग्जामिनर होते हैं उनसे आपको क्या करना है, वाइटनर लेके इसको वाइटनर से क्लीन करके और उसके बाद में आपको अपना मीडियम मेंशन करना है। आपका रोल नंबर यहाँ पे बिल्कुल दिखना नहीं चाहिए, विजिबल आपको यहाँ पे नहीं होना चाहिए अगर आपने गलती से लिखा है तो, ठीक है, कि अगर आपने गलती से लिख दिया तो ये विजिबल होना नहीं चाहिए। इसके बाद में नेम ऑफ एग्जामिनेशन था, इसमें कैंडिडेट ने क्या हुआ, अपना नाम मेंशन कर दिया और इसके ऊपर क्या हुआ कि ऐसे एरो भी लगा दिया, काट दिया इसको, लेकिन स्टिल विजिबल है, name name still visible, name जो है वो आपका स्टिल विजिबल हो रहा है, ये विजिबल नहीं होना चाहिए, इसको वाइटनर से क्लीन करना है और उसके बाद में नेम ऑफ एग्जामिनेशन मेंशन करना है। देखो पहले कैंडिडेट ने क्या हुआ कि अपना नाम सिर्फ मेंशन किया था, ओके। अब आप ये कह सकते हो कि मैंने काट दिया था यहाँ से नाम, लेकिन काटने के बाद में भी ये क्या विजिबल हो रहा है, विजिबल आपको नहीं होना चाहिए, ये नाम आपका विजिबल नहीं हो। इसके बाद में देखो यहाँ पे जब लास्ट के अंदर जाते हैं तो परीक्षा के हस्ताक्षर, परीक्षक के हस्ताक्षर, सिग्नेचर ऑफ एग्जामिनर, एग्जामिनर था यहाँ पे, ठीक है, और आपने क्या किया कि अपने साइन यहाँ पे टिका दिए, ओके। तो आपको अपने साइन यहाँ पे नहीं करने, candidate should not written his name, roll number और signature anywhere in the question cum answer booklet. जो आंसर बुकलेट है उसमें कैंडिडेट को कहीं पे भी अपना नाम और सिग्नेचर आपको नहीं करने। यहाँ पे जो सिग्नेचर होने वो एग्जामिनर के होने, आपके नहीं होने, तो आपको यहाँ पे कोई अपना नाम वगैरह कुछ मेंशन नहीं करना। देखो यहाँ पे स्पेशली लिखा हुआ है ऑफिस यूज ओनली, तो ठीक है कि फॉर ऑफिस यूज, तो ये ऑफिस यूज के लिए, आपके यूज के लिए नहीं है, तो आपको यहाँ पे तो क्या जाना ही नहीं है, आपको यहाँ से दूर ही रहना है। ओके, इसके बाद में देखो नेक्स्ट एग्जाम्पल इन्होंने दे रखा है कि नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है। यहाँ पे मान लो कि आपने कोई एप्लीकेशन या फिर लेटर था, ओके, कि एग्जाम में कुछ एप्लीकेशन या फिर कुछ लेटर था, आपने वो लेटर और एग्जाम में आपने लिख रखा है। ओके, इसके बाद में आप क्या करते हो कि सारा सही था, लेकिन आप एंड में जो आपने यहाँ पे लिखा your sincerely ओबिडेंटली, उसमें आपको अपने सिग्नेचर या फिर आपको अपना नाम मेंशन नहीं करना, आपको यहाँ पे एक्स वाई जेड मेंशन करना है। ओके, या फिर आप कुछ और लिख सकते हो, लेकिन अपना नाम आप यहाँ पे क्या करोगे, मेंशन आप नहीं करोगे। Signature of candidate has been put here, कि यहाँ पे क्या हुआ कि सिग्नेचर जो है कैंडिडेट ने अपने सिग्नेचर कर रखे हैं यहाँ पे, और यहाँ पे क्या हुआ name of the candidate has been written, जो कैंडिडेट है उसने अपना क्या हुआ नाम यहाँ पे मेंशन कर दिया, रिटर्न राइट कर दिया। ये आपको नहीं करना है, इस चीज़ का भी आप ध्यान में रखें। इसके बाद में देखो आपको नेक्स्ट क्या करना है, answer answer partly in the ink partly in the pencil. Okay, अब आप क्या करते हो कि यहाँ पे आपका क्वेश्चन था, ओके, इसके बाद में आपने सही लिखा, लेकिन आपको बीच में ऐसा लगा कि चार या पाँच लाइन ऐसी है जो मैंने गलत लिख दी। अब क्या करोगे आप, अब उसको आप अगर ऐसे क्रॉस मारोगे, ठीक है, कि आप उसको क्या करोगे, डायरेक्टली आपने ऐसे क्रॉस मार दिया तो ये गलत है, आपको इस तरह से क्रॉस नहीं मारना है उसको, कि उस तरह से आपको क्या करना है। देखो इसके लिए आपको क्या करना है, एक नेक्स्ट चीज है कि आपको इस तरह से जो है कि आपको इस तरह से कुछ भी आपको मैसेज जो है एग्जामिनर के लिए नहीं छोड़ना है, directly indirectly appeal to examiner, कि आपको डायरेक्ट या फिर इनडायरेक्ट किसी भी तरीके से एग्जामिनर के लिए कोई अपील यहाँ पे नहीं करनी है, ना कोई उसके लिए कोई मैसेज छोड़ना है। देखो यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे सर मैडम लिख के please this is my last attempt, please sincerely this है ना, तो यहाँ पे क्या हुआ कि ये इन्होंने मैसेज यहाँ पे एग्जामिनर के लिए छोड़ दिया कि जो आप है सर मैडम, यह मेरा अंतिम प्रयास है, कृपया सहानुभूति सहानुभूतिपूर्वक इसकी जांच करें कि आप मेरे आंसर की जांच किस तरह से करें, ये कुछ करके ये मेरा लास्ट अटैम्प्ट है। तो इस तरह को भी आपको कोई मैसेज आपको नहीं छोड़ना है। सर मैडम मैं आपसे विनती करता हूँ, तो आपको कोई रिक्वेस्ट यहाँ पे नहीं करनी है, इस तरह के आपको मैसेज नहीं छोड़ने हैं किसी भी तरह के। करता हूँ कि उत्तरों की जांच सहानुभूतिपूर्वक की जाए, कि मेरे को ठीक तरीके से मार्क्स दी जाए, मेरा लास्ट टाइम पे ऐसा कुछ करके, तो ऐसे कुछ आपको मैसेज जो है वो यहाँ पे आपको नहीं छोड़ना है। Bad eligible eligible hand writing, अब आपको एक चीज़ ये भी ध्यान रखनी है कि आप जब आंसर राइटिंग कर रहे हो तो कम से कम आपकी इस तरह की आंसर राइटिंग तो नहीं हो डॉक्टर वाली, ठीक है, आपकी आंसर राइटिंग ऐसी हो कि आपकी जो राइटिंग है वो कम से कम समझ में आने वाली हो, ओके, कि इस तरह से नहीं कि आपने जो कुछ भी लिखा वो किसी को समझ में नहीं आ रहा हो, ओके। तो आपको क्या करना है यहाँ पे ऐसी राइटिंग, मतलब ऐसा नहीं है कि आपको बहुत अच्छा सुंदर सुंदर जमा जमा के लिखना है, ऐसा नहीं, लेकिन इतना अच्छा तो हो कि वो एटलीस्ट जो है किसी को समझ में आ सके। इसके बाद में contravention of any other instruction, अब देखो यहाँ पे यह है क्वेश्चन नंबर फोर डी था, ओके, अब आपने क्या किया कि क्वेश्चन नंबर फोर डी को तो काट दिया और आपने क्या क्वेश्चन नंबर फोर सी का यहाँ पे आंसर लिख दिया, तो ये भी आपको नहीं करना है। जो क्वेश्चन दे रखा है उसके नीचे पर्टिकुलर उसी क्वेश्चन का आपको आंसर करना है, अदर किसी आपको क्वेश्चन का आंसर कर नहीं करना है। यहाँ पे देखो फोर डी क्वेश्चन था, ओके, और कैंडिडेट ने क्या किया, फोर सी का आंसर लिख दिया और इस क्वेश्चन को काट दिया। तो ये नहीं करना आपको कि जो क्वेश्चन लिखा है उसके नीचे उसी का आंसर होना जरूरी है। इसके बाद में irrelevant scratch should be not draw anywhere in the answer booklet. अब देखो इस तरह का जो है साइन आपने बना दिया, आपने कोई ड्राइंग कर दी, इस ड्राइंग का यहाँ पे कोई रिलेवेंट नहीं था, ये आंसर्स में कहीं पे आप मेंशन नहीं करनी थी और आपने क्या ज़बरदस्ती बना दिया। तो इस तरह से आपको कुछ नहीं बनाना है। अगर आप इस तरह से कुछ बनाते हो तो वही है कि फाइव मार्क्स आपके गए समझो। अब आपने यहाँ पे आंसर वाली जगह तो नहीं बनाया, लेकिन यहाँ पे बना दिया। अगर यहाँ पे बनाते हो तो भी गलत है, इधर बनाते हो तो भी गलत है। किसी भी तरह की ऐसा कोई स्क्रैच, ऐसी कोई ड्राइंग जिसका रिलेवेंस ही नहीं है आंसर से, अगर आप ऐसे बनाते हो तो फिर आपके मार्क्स जो हैं वो क्या होंगे, डेडिकेट होंगे। देखो राइट तरीका क्या है, ये थे कि इतनी देर से हम क्या देख रहे थे रॉन्ग तरीके कि क्या क्या आपको जो है नहीं करना है। अब देखते हैं correctly fill up the question answer जो है आपके booklet है उसको आपको करंटली कैसे फिल करना है। यहाँ पे देखो परीक्षा का नाम दे रखा है, वहाँ पे आपको नाम एग्जाम का नाम मेंशन करना है, सिविल सर्विस मेंस, ओके। जिस ईयर में आप दे रहे हो, जिस ईयर में आप दे रहे हो उसी में लिखना है। देखो अभी 2019 में ये होगा तो आपको 2019 यहाँ पे मेंशन करना है, 20 में देते हो तो आपको 20 यहाँ पे मेंशन करना है, ओके। इसके बाद में देखो, इसके बाद में क्या है, इसके बाद में यहाँ पे जो है आपका मीडियम मेंशन किया है, जो भी आपका मीडियम है आपको उसी मीडियम में आपको यहाँ पे नाम लिखना है, उस मीडियम का नाम लिखना है। यहाँ पे आपको अपने रोल नंबर मेंशन करने हैं और यहाँ पे फिर से जो है आपको नेम ऑफ एग्जामिनेशन मेंशन किया है जो आपको मेंशन करना है। तो ये आपको इस तरह से जो है राइट तरीका है फिलअप करने का। अब इसके बाद में आगे देखते हैं कि आगे कौन कौन से इंस्ट्रक्शन दिए। Currently way to cancel the attempt answer. अब वो क्या करें कि आपने जो है कोई आंसर लिख दिया और उस आंसर लिखने के बाद में आपको क्या करना था कि आपको उस आंसर को क्या था आपको काटना है कि उस आंसर को मेरे को कट करना है। तो देखो मान लो कि यहाँ पे जो है आपने इस तरह से एक आंसर लिख दिया, दस लाइन का एक आंसर था जो आपने लिख दिया यहाँ पे, यहाँ से यहाँ तक जो है आंसर लिख दिया। आपको लगता है कि ये मेरी जो फोर लाइन्स हैं ये मेरे को कट करनी है, तो आपको क्या करना है कि इसको आपको एक बॉक्स में बंद करना है, जितनी आपने लाइंस लिखी है इसको आपको एक बॉक्स में बंद करना है। बॉक्स में बंद करने के बाद में आपने इसको क्या करना है कि क्रॉस का साइन लगा देना है। अब आपका ऊपर वाली जो लाइंस है वो सही मानी जाएगी, इसके नीचे वाली लाइंस हैं वो सही मानी जाएगी, लेकिन बीच वाली लाइंस है इनको काउंट नहीं किया जाएगा, इनको नहीं पढ़ा जाएगा। कब नहीं पढ़ा जाएगा? जब आप क्या करते हो कि इन लाइंस के क्या करते हो, चारों तरफ एक बाउंड्री बना देते हो, इनको एक बॉक्स में बंद कर देते हो आप इस तरह से, और उसके बाद में उसके ऊपर आप एक क्रॉस लगा देते हो। अगर आपने ठीक है पूरे पे ही क्रॉस लगा दिया, ये नहीं बनाया। और आपने मान लो कि दूसरा तरीका ये था आपका कैंसिल करने का कि ये आपका पूरा जो है, ये आपका पूरा एक पेज था जिसके ऊपर आपने आंसर लिखा और यहाँ पे वो चार लाइनें थी जिनके ऊपर क्या हुआ, आपने क्रॉस लगा दिया। तो अब आपका ऊपर वाला, नीचे वाला और ये पूरा का पूरा आंसर आपका क्रॉस माना जाएगा। लेकिन आपको अगर बीच में से किसी पार्ट को ही आपको कैंसिल करना है जो आप लिख चुके हो उसको कैंसिल करना है, तो आपको क्या करना है, उन्हीं लाइनों को जितनी लाइन्स आपने रॉन्ग लिखी है, गलत लिखी है, काटनी है आपको, उनको एक बॉक्स में बंद करें और उनके ऊपर एक क्रॉस मार दें, तो ये क्रॉस माना जाएगा। अब इसके ऊपर वाला आंसर राइट है वो पढ़ा जाएगा, इसके नीचे वाली लाइन्स है वो भी पढ़ी जाएंगी। ओके, तो इस तरह से आपको क्या करना है कि जो आपने रॉन्ग अटेम्प्ट कर लिया, गलत अटेम्प्ट कर लिया, उसको आप क्या करेंगे, इस तरह से आप जो है उसको आपको क्या करना है, कैंसिल करना है कि किस तरह से आपको कैंसिल करना है। जो आपने रॉन्ग अटेम्प्ट कर लिया गलती से, उसको आपको इस तरह से ये ध्यान में रखना है कि आपको किस तरह से आप क्या करोगे, उसको रॉन्ग अटेम्प्ट करोगे। तो ये एक तरीका था कि देखो ये एक तरीका है कि इसमें क्या हुआ कि आपने बॉक्स में बंद कर दिया, बॉक्स में बंद लगाने के बाद में आपने इस तरह से क्रॉस मार दिया तो ये रॉन्ग माना जाएगा। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है कि किस आप एग्जाम देने से पहले किन किन चीज़ों का ध्यान रखेंगे।